हेलो एवरीवन, मैं गोविंद वर्मा। आज हम बात करेंगे yoga सर्टिफिकेशन बोर्ड, जो YCB के रजिस्ट्रेशन हम कैसे करते हैं और इसमें किसी course के लिए अप्लाई कैसे करेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, गूगल में हमें सर्च करना है yoga certification board dot nic dot in. इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे ही हम इसमें yoga certification board dot nic dot in करके क्लिक करेंगे तो जो फर्स्ट हमारे पास होगा yoga सर्टिफिकेशन बोर्ड, उस पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस जो है वो सामने आएगा। इसके बाद हमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्लिक करना है ऊपर रजिस्ट्रेशन पे। उसके बाद हम क्लिक करेंगे yoga प्रोफेशनल एनरोलमेंट। इस तरीके से जो हमारे पास है विंडो सामने आएगी। तो इसमें हमारे पास जो है चार स्टेप है इसमें रजिस्ट्रेशन करने के। तो इसमें फर्स्ट स्टेप में हमें फर्स्ट जो है उसमें कंट्री फिल करना है। उसके बाद टाइटल यानी श्रीमान श्रीमती जो भी आप अपने नाम के आगे लगाना चाहते हैं वो इसमें सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका नाम फर्स्ट नेम, उसके बाद आपका मिडिल नेम और फिर लास्ट नेम इसमें फिल करेंगे। उसके बाद अगला पॉइंट है जेंडर, तो इसमें आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल या अदर्स में। उसके बाद आपको फिल करना है अपनी date of birth. Date of birth है उसका फॉर्मेट डेट मंथ और ईयर होगा। उसके बाद नेशनैलिटी इंडियन, उसके बाद आपके फादर का नाम, उसके बाद मदर नेम, आप यहाँ पे सपोज नेम भर सकते हैं, तो ये कंपलसरी नहीं है, जो स्टार लगे हैं वही हमें भरने कंपलसरी हैं। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है category, general, OBC, SC, ST, EWS। तो आप यहाँ से कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे अपनी। उसके बाद है do you have PWD certificate, अगर आपके पास कोई डिजेबिलिटी का सर्टिफिकेट है तो वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद है टाइप ऑफ फ़ोटो आईडी, कि आप आईडी जो है वो कौन से अपलोड करें, आधार कार्ड है, जो ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी है, पासपोर्ट है। तो जैसे मैं यहाँ आधार कार्ड अपलोड करूँगा तो मैं यहाँ आधार कार्ड को सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद आपको आपके आईडी का नंबर इसमें फिल करना है।
आईडी का नंबर फिल करने के बाद आपको जो डॉक्यूमेंट है वो आईडी अपलोड करनी है। तो अपलोड करने के लिए जो जेपीजी फाइल या पीएनजी फाइल ही होनी चाहिए, जिसका साइज़ जो है मिनिमम साइज़ पचास के बी है और मैक्सिमम साइज़ दो एम बी तक होता है, और इसका फॉर्मेट पीएनजी या जेपीजी फॉर्मेट ही होना चाहिए। उसके बाद आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर इसमें फिल करना है। उसके बाद आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है, जिसकी जो फाइल का साइज़ है वो भी, फ़ोटो का जो साइज़ है वो पचास के बी से दो के बी तक होना चाहिए, और वो भी उसका फॉर्मेट जो है वो जेपीजी और पीएनजी फॉर्मेट ही होना चाहिए। तो आप अपनी फ़ोटो अपलोड करेंगे चूज़ फाइल में क्लिक करके। उसके बाद आपको फिल करना है अपना एड्रेस। तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग एड्रेस है, दो एड्रेस है हमारे पास, एक तो परमानेंट और करस्पॉन्डिंग। तो वो आप यहाँ पे अपना एड्रेस फिल करेंगे। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है स्टेट। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट चुनना है, इसमें आपका ज़िला कौन सा है वो। उसके बाद आपको इसमें पिन कोड फिल करना है अपने ज़िले का। उसके बाद यहाँ पे आता है परमानेंट एड्रेस। तो मेरे दोनों एड्रेस सेम है, तो मैं यहाँ पे सेम एज करस्पॉन्ड एड्रेस पे ही क्लिक करूँगा। उसके बाद आपको साइन अप के लिए जो है वो अपना ईमेल एड्रेस देना है इसमें। ईमेल एड्रेस के बाद आपको अपना जो जीमेल का एड्रेस है वो आपको इसमें फिल करना है। उसके बाद आपको अपने जो साइन अप के लिए इसमें पासवर्ड फिल करना है साइन इन के लिए। फिर कन्फर्म पासवर्ड में आपको दोबारा अपना पासवर्ड जो है वो फिल करना है। उसके बाद जो कैप्चर दिया वो आपको भरना है इसमें और सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट करेंगे तो आपके सामने इस तरीके की विंडो जो है वो ओपन होगी। अब इसमें जो है आपको जो सेकंड स्टेप है इसमें अपनी एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपको इसमें फिल करनी है। जैसे आपने बिलो सेकेंडरी है, सेकेंडरी है, हायर सेकेंडरी है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, पीएचडी या एनी अदर जो है आपकी क्वालिफिकेशन वो आपको इसमें ऐड करनी है। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना अपना yoga क्वालिफिकेशन, कि आपने yoga का सर्टिफिकेट course किया है या डिप्लोमा किया है या इसमें पोस्ट ग्रेजुएट किया है, तो वो आपको इसमें फिल करना है।
तो yoga क्वालिफिकेशन में आप जो अपने, जो आपने course किया हुआ yoga में, वो उसके बारे में आप यहाँ पर फील करोगे। उसके बाद आपको फील करना है yoga एक्सपीरियंस, यानी आपको जो yoga फील्ड में है कितना एक्सपीरियंस है उसके बारे में। तो इसमें लेस देन वन ईयर है, लेस देन टू ईयर है, थ्री टू फाइव ईयर, जो भी आपका एक्सपीरियंस है वो आप इसमें फील करोगे। अगला जो पॉइंट है उसमें है are you presently a student of yoga institution, कि आप किसी yoga इंस्टीट्यूशन में अगर स्टूडेंट हैं तो ये उसके बारे में है। तो जो स्टूडेंट है वो इस पर येस क्लिक करेंगे और जो नहीं है वो नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगला पॉइंट है have you been rejected earlier, इसको इस फील्ड को भरना भी आपको ज़रूरी है, तो आप इस फील्ड पर भी येस या नो पर क्लिक करके इसे सेव कर दोगे। ये फील्ड, दोनों फील्ड जो है वो भरनी कंपलसरी है। जैसे ही आप इस पर सेव बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके की विंडो जो है ओपन होगी, जो स्टेप थ्री है। तो स्टेप थ्री में हमारे पास क्या आता है, प्री मेडिकल डिटेल्स। इसमें आपको जो है फैमिली की जो मेडिकल कंडीशन है उसके बारे में और अपनी मेडिकल कंडीशन के बारे में भरना है। तो इसमें जो लिखा है do you have any family history of, यानी आपकी फैमिली में किसी भी तरह की बीमारी की अगर कोई हिस्ट्री है तो उस पर आपको क्लिक करना है इसमें। तो येस और नो पे आपको इसमें क्लिक करना होगा। और सारे जो पार्ट हैं इसमें जो पोर्शन है वो मैंडेटरी है, नहीं आपको फिल करने ही होंगे। बिना फिल किए आप इसमें जो है आगे नहीं जा सकते, फॉर्म नहीं भर सकते इसमें। तो जैसे इसमें है हार्ट, हार्ट के बारे में है, डायबिटीज़ के बारे में है, मेंटल इलनेस के बारे में है, टीबी के बारे में है। इसके अंदर आपको अपनी फैमिली हिस्ट्री में जो भी फैमिली में किसी के भी कोई बीमारी है या कोई बीमारी पहले थी फैमिली में तो उसके बारे में आपको इसमें भरना है। कोई भी जो मेडिकल कंडीशन है उसके बारे में आपको इसमें फील करना होगा। उसके बाद जो दसवां पॉइंट है उसमें है have you ever had medical treatment for, कि आपने जो आगे बीमारियों के नाम दिए हुए हैं अलग-अलग, कि आपने कभी इन चीज़ों के बारे में जो है वो मेडिकल ट्रीटमेंट लिया है या नहीं है, तो इसमें ये, ये जो है वो आपकी डिटेल अपनी इसमें फिल करनी है। तो इन सब फील्ड में जो है आपको अपनी डिटेल फिल करनी है और ये पोर्शन भी जो है मैंडेटरी है, तो सभी में आपको येस या नो जो भी आपकी मेडिकल कंडीशन है उसके बारे में बताना होगा।
इन सब में क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है सेव बटन पर। जैसे ही आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे, अपनी जो फैमिली मेडिकल जो हिस्ट्री है और अपनी खुद की मेडिकल हिस्ट्री के बारे में इसमें लिखने के बाद येस और नो पे टिक करने के बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। आप ये चेक कर लीजिए कि इसमें जो है वो सारी फील्ड आपने भरे हुए हैं। उसके बाद जैसे ही आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह की, की विंडो ओपन होगी, यानी जो आपका रजिस्ट्रेशन है, जो फोर स्टेप थे रजिस्ट्रेशन के, वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आपकी जो प्रोफाइल है वो आपके सामने आएगी। जो फर्स्ट है इसमें वाई पी प्रोफाइल है, माई एग्जामिनेशन है। अगर आपने कोई एग्ज़ाम यानी आपने किसी course के लिए अप्लाई किया हुआ है तो वो आपके माई एग्जामिनेशन में आएगा और एग्जामिनेशन कैलेंडर में जाके आप किसी भी course के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसमें उसकी डेट आपको मिल जाएगी कि कब इसके फॉर्म स्टार्ट होंगे या स्टार्ट नहीं है, उसके बारे में आपको इसमें पता चल जाएगा। तो जैसे ही वाई पी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है वो हमारी सारी डिटेल हमारे सामने आ जाएगी। जो अपनी मेडिकल कंडीशन है, जो मेडिकल हिस्ट्री अपने फिल की थी, वो सारी डिटेल आपको यहीं मिलेंगी वाई पी प्रोफाइल में। उसके बाद हम होम पे क्लिक करते हैं वापस। अब इसमें जो है अलग-अलग हमारे पास जो है वो पॉइंट दिए गए हैं, जैसे वाई पी प्रोफाइल है, माई एग्जामिनेशन है, एग्जामिनेशन कैलेंडर। तो जो माई एग्जामिनेशन है उसमें अगर आपने किसी course के लिए अप्लाई किया तो उसके बारे में डिटेल होगी, और आप अगर किसी course के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस पर एग्जामिनेशन कैलेंडर पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे ही हम एग्जामिनेशन कैलेंडर पर क्लिक करते हैं तो हमें इस तरह की जो है विंडो सामने दिखाई देगी। तो इसमें जो है हम सिलेक्ट करेंगे एजेंसी जिसके थ्रू हम जो है वो वाई सी बी का जो yoga course है वो हम करना चाहते हैं। तो हम इसमें सिलेक्ट असेसिंग एजेंसी जो है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सर्च करेंगे जिस इंस्टीट्यूट से हम जो है वो वाई सी बी का course करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ जैन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल पर। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा और सबमिट बटन दबाऊँगा तो इस तरीके से जो है इंस्टीट्यूट में चल रहे course के बारे में हमारे पास डिटेल आ जाएगी। तो जैसे हमारे पास एल वन एल टू के दो course है इसमें, yoga protocol instructor, yoga wellness instructor.
तो अगर जो भी हम course करना चाहते हैं तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और अगर इसमें एडमिशन हम कैसे लेना लें तो उसके बारे में अगर हमें एडमिशन लेना तो इसमें जो लास्ट एक्शन लिखा हुआ है उसमें आप देख सकते हैं कि एनरोल क्लोज्ड है। तो जब भी इसमें एडमिशन ओपन होंगे तो यहाँ पर आप जो है वो फ़ीस पे करके इसमें एनरोलमेंट ले सकते हैं, यानी इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। तो इस तरीके से जो है वो हम YCB के जो सर्टिफिकेशन बोर्ड है, YCB यानी yoga सर्टिफिकेशन बोर्ड है, उसमें हम course के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मेन जो है इसमें स्टेप है जो है चार हैं पहले, जिसमें हमें रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी होता है। रजिस्ट्रेशन के बाद आप अपनी प्रोफाइल में आके किसी भी course के लिए किसी भी जो असेसिंग एजेंसी है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो मेन इसमें था वो आपको रजिस्ट्रेशन करना था। उसके बाद आप एग्जामिनेशन कैलेंडर में आके अपना इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर सकते हैं और एक्शन में जाके जो लिखा हुआ है एनरोल क्लोज्ड, वहाँ पर अपनी फ़ीस पे करके उस course के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद आप अपनी प्रोफाइल इस तरीके से लॉग आउट कर देंगे तो आपके सामने ये जो है लॉगिन फॉर्म सामने आएगा। तो वह आप कभी भी इसमें जो है अपना यूज़र नेम पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन कर सकते हैं।